मिलॉर्ड, आज हमारी अदालत में मौजूद हैं Pakistani world cup cricket team के कैप्टन, एक मिनट, कंफर्म है ना?
अभी तक तो जी अल्लाह का करम है।
हाँ, मिस्टर वाहिद अफरीदी। हाँ, तो आपके ऊपर सबसे पहला इल्जाम यह है कि आपने सारी टीमों को चेतावनी दी है कि आप इस बार सबको हैरान कर देंगे।
आजकल हम लोग जिस तरह खेल रहे हैं, वर्ल्ड कप से हम लोग पहले ही राउंड में बाहर हो जाएंगे तो दूसरी टीमें अपने आप हैरान हो जाएंगी जी।
आपने आईसीसी पर आरोप लगाया है कि पाकिस्तान में वर्ल्ड कप ना होने की वजह से आपको फाइनेंशियल नुकसान होता है, वो कैसे?
इस तरह का तो हमने कहीं भी बयान नहीं दिया, बल्कि हकीकत तो ये है, मैच चाहे पाकिस्तान में हो, बिहार में हो, लंका में हो, बांग्लादेश में हो, बैटिंग तो हम कहीं भी कर लेते हैं जी।
देखिए, हमने ये भी सुना है कि इंजमाम की टीम में होते हुए आप सब्जियां नहीं खा पाते थे।
जब भी हम इकट्ठे खाने बैठते थे, हम वेटर से कहते थे बेटे भाग के जा आलू ले आ, वो कम वक्त जाता था और इंजमाम भाई को खींच के ले आता था, तो इंजमाम भाई बड़े नाराज हो जाते थे।
देखिए, आपकी टीम पर यह भी इल्जाम है कि आपकी टीम कभी भी जीतने के लिए नहीं खेलती।
ये क्या बकवास कर रहे हैं आप, ये सरासर गलत इल्जाम है जी। पूरा पाकिस्तान जानता है हम तो जीतने के लिए खेलते हैं।
आज हमारी अदालत में मौजूद हैं मिस्टर रुख रुख खान। आपके ऊपर सबसे पहला इल्जाम यह है कि आपने अपनी फिल्म रा वन को हाँ बुरी नजर से बचाने के लिए अपने प्रोडक्शन हाउस का सहारा लिया, वो कैसे?
करेक्ट। मैंने अपने ऑफिस के बाहर रेड चिलीज लटका रखी हैं और ये लाल मिर्ची हमें बुरी नजर से बचाए।
देखिए, आपका यह भी कहना है कि बहुत सारे लोगों की वजह से आपको बहुत जोर का फटका लगा है, वो कैसे?
या करण आजकल हर ऐरे गहरे नत्थू खैरे के साथ खुलेआम कॉफी पी रहा है, हर नए नए लौंडों के साथ फिल्में बना रहा है, यहां तक कि कैश राज की अगली फिल्म में मैं नहीं बल्कि आमिर है। तो मुझे तो जोर का फटका लग नहीं था। हम्म।
देखिए, आपकी ईपीएल टीम पर भी यह इल्जाम है कि वो डे मैच कभी नहीं जीतती, ऐसा क्यों?
एवरीबॉडी नोज कि मेरी टीम का नाम है कोलकाता नाइट फाइटर्स। अरे तो हम नाइट के ही मैच जीतेंगे ना, अरे डे में तो इंटरेस्ट भी नहीं।
आज हमारी अदालत में मौजूद हैं एक पति, माफ कीजिएगा हम इनका चेहरा नहीं दिखा सकते क्योंकि इनकी इस गवाही से इनको अपनी पत्नी से जान का खतरा है। आपके ऊपर सबसे पहला इल्जाम यह है कि आप सोते समय अपनी पत्नी को गालियां देते हैं।
दरअसल हम ऐसे ही आंख बंद करके जानबूझ के लेटे रहते हैं, सोने की एक्टिंग करते हैं और आंख बंद करके इसको ऐसे ही गाढ़ी गाढ़ी जबरदस्त जबरदस्त गालियां देते हैं। <laughs>
लेकिन आपके ऊपर अगला इल्जाम यह है कि जब आपकी पत्नी को सांप ने काट लिया था तो आप उन्हें डॉक्टर के पास नहीं लेकर गए।
गलत फैमिली हो गई थी। मैंने ये तो देखा कि एक सांप मेरी बीवी के बगल में लेटा हुआ है। मैंने सोचा या तो जहर रिफिल करने आया होगा या जहर डोनेट करने आया होगा।
देखिए, आपके ऊपर यह भी इल्जाम है कि आप शराब पीने के बाद अपनी पत्नी का नाम भूल जाते हैं।
अरे ये तो सही बात है, वो शराब शराब क्या जो गम और गलतियां भुला ना दे।
अरे मुझे यह समझ में नहीं आता कि आप पुलिस में कंप्लेंट क्यों नहीं करते हो?
पुलिस में?
हाँ। आ! इंस्पेक्टर चौबे, आप आप पुलिस में कंप्लेंट, मेरा मतलब है कि आप प्रेस में कंप्लेंट क्यों नहीं करते हो अपनी पत्नी के खिलाफ?
प्रेस का नाम मत लो।
क्यों?
सवेरे सवेरे मेरी बीवी इतने सारे कपड़े मेरे पास लाती है, कहती इनके प्रेस कर दीजिए जी। प्रेस कर करके परेशान हो गए। हमारे सामने प्रेस का नाम मत लो।
आज हमारी अदालत में मौजूद हैं एक होटल के मालिक मिस्टर चिन्नप्पा स्वामी।
वड़कम।
देखिए, आपके ऊपर सबसे पहला इल्जाम यह है कि आपके खाने में मक्खी, मच्छर और कॉकरोच पाए जाते हैं।
बराबर है, पर मैं कस्टमर से एक्स्ट्रा चार्ज नहीं करता है। <laughs>
देखिए, आपके ऊपर यह भी इल्जाम है कि आपके होटल के वेटर जब किसी कस्टमर के लिए सूप लेकर जाते हैं तो उसमें उंगली क्यों डालते हैं?
सूप में उंगली डाल के देखते हैं सूप ठंडे है कि गर्म है।
देखिए, आप हमें यह बताइए कि आपके होटल का स्टाफ हर रोज दोपहर में एक से दो के बीच में कहां जाता है?
सामने वाले होटल में खाना खाने के लिए।
हैं?
उधर का खाना बहुत टेस्टी है, चीप एंड बेस्ट। तुम उधर का मेदू वड़ा खाएगा तो मेरे होटल में थूकने को भी नहीं आएगा, सच बोलते हैं।
देखिए, आप हमें यह बताइए कि आपका होटल हर मंडे बंद क्यों रहता है?
उस दिन मैं और मेरा स्टाफ मिलके पूरा बर्तन धोता है पूरे हफ्ते का।
आप हमें यह बताइए कि आपके होटल की स्पेशल और ऑर्डिनरी चाय में क्या फर्क है?
स्पेशल चाय हम लोग बर्तन धो के देते हैं।
आज हमारी अदालत में मौजूद हैं पाकिस्तान के प्रेसिडेंट मिस्टर सरदारी। देखिए, आपके ऊपर सबसे पहला इल्जाम यह है कि आपने पिछले दिनों एक बहुत ही खूबसूरत लड़की को पकड़कर जेल में डाल दिया, ऐसा क्यों?
जनाब, मैंने देखा कि कुछ मनचले लड़के उस लड़की को देख देख के कह रहे थे, वाह क्या बॉम्ब है, वाह क्या बॉम्ब है, वाह क्या बॉम्ब है। मैं फौरन समझ गया कि ह्यूमन बॉम्ब है। मैंने इंटेलिजेंस को बुलवाया, उसे जेल के अंदर डलवा दिया। अब पाकिस्तान की सिक्योरिटी भी तो कोई चीज है जनाब।
देखिए, आपके ऊपर अगला इल्जाम यह है कि आपने अपनी सिक्योरिटी के लिए अमेरिकन बॉडीगार्ड रखे हैं, क्यों भाई?
जनाब, जो पाकिस्तान की सिक्योरिटी गार्ड है वो पाकिस्तान की बॉडी को तो गार्ड कर नहीं पा रहे, मेरी सिक्योरिटी को खाक गार्ड करेंगे?
देखिए, हमने सुना है कि अमेरिका और तालिबान आपको डरा रहा है।
किस माई के लाल में जुर्रत है जो मुझे डरा सके? हम तो खुद ही डर जाते हैं जी।
हैं?
देखिए, आपके ऊपर अगला इल्जाम यह है कि पिछले दिनों आप छुप छुप कर तालिबानी नेता से बिना किसी को बताए मिलने गए थे, क्यों?
तो जनाब वो हमारी मजबूरी है, अगर हम बताकर और खुलेआम जाएंगे तो हमसे पहले हैंड ग्रेनेड और बॉम्ब नहीं पहुंच जाएंगे।
आज हमारी अदालत में मौजूद हैं एक दुकान के मालिक।
राम राम सर।
राम राम साहब। आपके ऊपर देखिए सबसे पहला इल्जाम यह है कि आप एलसीडी बेचते हैं यह कहकर कि वो ऑटोमेटिक है, जबकि वो ऑटोमेटिक होती ही नहीं है।
नहीं नहीं साहब, ये तो गलत इल्जाम है। जैसे ही पावर गया एलसीडी ऑटोमेटिक ऑफ हो जाती, मैंने अपनी आंख से देखा है।
देखिए, आपके ऊपर यह भी इल्जाम है कि आपने अपने कस्टमर के साथ मिसबिहेव किया।
अब एक कस्टमर आया, मेरे से कहता है आपके पास कुत्ते के खाने के बिस्किट हैं? मैंने कहा हाँ है। भाई साहब आप यहीं खाएंगे या लेके जाएंगे? बस इतने में भड़क गया।
अच्छा, हमने सुना है कि आपको बच्चे बहुत परेशान करते हैं, इसके बारे में बताइए।
मैं बच्चों से तबा बैठा हूं। आज सुबह एक बच्चा मेरी दुकान में आया, मुझसे कहता है अंकल अंकल रंग गोरा करने की क्रीम है? मैंने कहा हाँ बेटा है। तो अपने मुंह पे क्यों नहीं लगाते? <laughs>
देखिए, आपके ऊपर यह भी इल्जाम है कि जब एक कस्टमर आपसे मच्छरदानी मांगने आया तो आपने उसको दी नहीं, ऐसा क्यों?
वो मेरी दुकान पे आके कहता जल्दी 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 मच्छरदानी दे दो, बस पकड़ना है, जल्दी मच्छरदानी दे दो, बस पकड़ना है। मैंने कहा इतनी बड़ी नहीं है।